क्या दोस्तों आपको भी my 11 circle में invalid session का प्रॉब्लम आ रहा है? क्या आपको नहीं पता कि my 11 circle में invalid session के इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे my 11 circle में invalid session का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों my 11 circle में invalid session का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें my 11 circle के एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने my 11 circle के एप्लीकेशन को ओपन कर दिया। My 11 circle के एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर invalid session का प्रॉब्लम आएगा। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इधर मोर का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से इधर मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा स्विच टू रम्मी सर्कल का, तो आपको सिंपल से स्विच टू रम्मी सर्कल के ऊपर क्लिक कर देना है। स्विच टू रम्मी सर्कल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आप my 11 circle के रम्मी सेक्शन में आ जाएंगे। अभी दोस्तों आपको फिर से यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर एक मेन्यू बार दिखाई देगा, तो इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस मेन्यू बार के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको थोड़ा सा इधर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्विच टू my 11 circle का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। फिर से जैसे ही दोस्तों आप स्विच टू my 11 circle के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपका my 11 circle का एप्लीकेशन फिर से ओपन हो जाएगा। ठीक है, ये ओपन होने के बाद दोस्तों आपको my 11 circle में invalid session का प्रॉब्लम नहीं आएगा।